गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, welcome to the ZENITH GURU learning channel. आज हम करने वाले हैं कक्षा एक की हिंदी पाठ एक का अभ्यास कार्य। पिछली कक्षा में हमने पाठ एक मीना का परिवार, इस पाठ का हमने पूरा रीडिंग किया था, इसका पठन किया था और मैंने आपको समझाया था कि पाठ में क्या-क्या दिया हुआ है। तो बच्चों आज हम करेंगे इस पाठ का अभ्यास कार्य। आप सब मेरे साथ तैयार हो जाइए, जल्दी से चलते हैं, एक बार दोबारा से देखते हैं पाठ की रीडिंग हमने कहाँ से कहाँ तक की थी और करेंगे उसका अभ्यास अभ्यास कार्य। तो देखो बच्चों, ये है पाठ मीना का परिवार और मीना के परिवार में कौन-कौन लोग हैं ये हम देखेंगे। देखिए, है ना, मीना के परिवार में कौन-कौन था? मीना के परिवार में था उसका भाई जिसका नाम क्या था? दिवाकर। और कौन था मीना के परिवार में? उसके दादाजी थे, उसकी दादी माँ थी, उसके माता-पिता थे और चाचा जी थे। और मीना का भाई कैसा है? पर इस कहानी में दिया है कि मीना का भाई है बहुत ही नटखट, जैसे आपके छोटे भाई बहन होते हैं ना, बहुत नॉटी, बिल्कुल ऐसे ही मीना का भाई बहुत नॉटी है। और माँ और दादी क्या करते हैं? माँ और दादी सबका ध्यान रखते हैं, सबका खाने पीने का ध्यान रखते हैं, सबके रहने का ध्यान रखते हैं। तो माँ और दादी का तो ये काम है। और चाचू क्या करते हैं? चाचा जी बच्चों के साथ खेलते हैं और मीना अपने भाई के साथ बहुत मस्ती करती है, बहुत मज़े करती है और खेलती है। तो अब हमारा रह गया है इस पाठ का अभ्यास कार्य, तो हम सब मिलके जल्दी से करेंगे। आप अपनी कॉपी और पेंसिल के साथ तैयार हो जाएं, हम चलते हैं पाठ का अभ्यास कार्य करने। ओके, चलिए देखते हैं जल्दी से। तो ये हमने पाठ पूरा पढ़ लिया था, ठीक है। आइए जल्दी से देखते हैं। देखो, ये है बहुत अच्छा सा परिवार का चित्र और ये शुरू हो गया पाठ का अभ्यास कार्य। तो बच्चों इस पाठ में कुछ कुछ प्रश्न पूछे गए हैं जो मैं आपके साथ करूंगी और आप भी मेरे साथ करेंगे, हम मिलके करने वाले हैं, ठीक है। कहानी में कौन-कौन है? इस कहानी में कौन-कौन है बच्चों? हमने पहले ही दोहराया था कि कहानी में कौन-कौन है। अब ये सब चीज़ें हमें लिखने का भी अभ्यास होना चाहिए। अब आप थोड़ा बड़े हो गए हैं ना, अब आप पहले जितने छोटू बच्चे नहीं रहे, अब आप थोड़े से बड़े हो गए हो। तो हिंदी लिखने का अभ्यास आपका जितना होगा उतनी जल्दी आप लिख पाएंगे और पढ़ भी पाएंगे। तो रोज़ पढ़ने का अभ्यास भी करना है और लिखने का भी। तो चलें शुरू करते हैं जल्दी से।
जी हाँ, देखो बच्चों, मैंने सबसे पहला प्रश्न लिखा है कि इस कहानी में कौन-कौन है। तो चले दोहराते हैं कौन-कौन है। तो आप लिखेंगे उत्तर संख्या एक। तो कहानी में कौन-कौन है हमारे हैं? कहानी में दादाजी, अल्प विराम, दादी जी, मेरे साथ साथ लिखेंगे आप, माता पिता, फिर से अल्प विराम, चाचा जी, सॉरी चाचा जी, मीना तथा कौन है वो छोटू बच्चा? दिवाकर। इस प्रकार से हुआ वाक्य पूर्ण। तो आपने इसमें क्या-क्या लिखना है कि कहानी के कैरेक्टर कौन-कौन से हैं, है ना। तो ये सब आपको बहुत ध्यान से लिखना है, मात्राओं का ध्यान रखना है। आपने मात्राएं सीखी है ना, तो मात्राओं के साथ आपने लिखना है बहुत ध्यान से। दादाजी अल्प विराम दादी जी, ये जो छोटा सा कॉमा है ना बेटा, इसको कहते हैं अल्प विराम, ठीक है। माता पिता, चाचा जी, मीना तथा दिवाकर। यहाँ पे हमारा पहला प्रश्न हुआ पूरा। जल्दी से लिखिए, मैं आपको दे रही हूँ पूरे दस सेकंड ताकि आप इसको दोबारा से रीड करें और आपको इस ये जो शीट है ये आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, ठीक है। चलिए दोबारा से रीड कर लीजिए पहला प्रश्न कि इस कहानी में कौन-कौन है, प्रश्नवाचक चिन्ह लगा है और उत्तर हम लिखेंगे दादाजी, दादी जी, माता पिता, चाचा जी, मीना तथा दिवाकर। चलो अब बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। मीना के भाई का क्या नाम है? बच्चों जब आपने पहले प्रश्न का उत्तर लिख दिया तो आपको दूसरा प्रश्न तो आसान लगेगा ना, कितना इजी लगेगा, क्योंकि आपने पहले प्रश्न में सारे नाम लिखे हैं। तो मीना के भाई का नाम अब हम यहाँ पे लिखेंगे उत्तर नंबर दो, उत्तर संख्या दो। तो बच्चों सबसे आसान तरीका क्या है पूरा सेंटेंस में, पूरे वाक्य में उत्तर लिखने का? मीना के भाई, यहाँ से देखेंगे आप, मीना के भाई का नाम, इतना आप एज इट इज लिखोगे, ओके।
मीना के भाई का नाम क्या है? दिवाकर। दिवाकर है। पूर्ण विराम लगाना नहीं भूलेंगे, नहीं तो आपका वाक्य रह जाएगा अधूरा। मीना के भाई का नाम दिवाकर है। बेटा यहाँ पर जो भा होता है, भा का आगे से मुंह थोड़ा मुड़ा हुआ होता है, वरना वो माँ बन जाएगा। तो हमेशा याद रखें लिखते टाइम भा और माँ में क्या अंतर है, ठीक है। अक्सर बच्चे गलती करते हैं, तो ये गलती आपने नहीं करनी है, इसका अभ्यास करना है अच्छी तरह से, ठीक है। दिवाकर है। जल्दी जल्दी खत्म कीजिए इस काम को और फिर हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। मीना के भाई का नाम दिवाकर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आप अपने घर में कहाँ कहाँ छिप सकते हैं? कहानी में हमने देखा था कि दिवाकर छुप रहा था और मीना उसे ढूंढ रही थी। अब इस कहानी में हम कैसे ढूंढेंगे कि हम हमें भी तो मज़ा आता है ना खेलने में, आपको भी मज़ा आता है, तो बड़ों को भी मज़ा आता है, छोटों को भी मज़ा आता है। आप बताओ आप घर में कहाँ कहाँ छुप सकते हो? तो आप अपनी मर्जी से भी लिख सकते हो, मैं यहाँ अपनी मर्जी से लिख रही हूँ, ठीक है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या लिखना चाहते हैं। तो मैं लिखूंगी उत्तर नंबर तीन, मैं तो छुपना पसंद करूंगी दरवाजे के पीछे। दरवाजे के पीछे, पूर्ण विराम, दरवाजे के पीछे। क्योंकि जब भी हम हाइड एंड सीक खेलते हैं तो सबसे पहले हम कहाँ छुपना पसंद करते हैं? जो हमारे आसपास चीज़ है, ठीक है। कोई टेबल के नीचे छुपता है, कोई दरवाजे के पीछे छुपता है, कोई पर्दे के पीछे छुपता है, जिससे हम दिखे नहीं। तो मैंने लिखा है दरवाजे के पीछे। देखो बच्चे, ये शब्द लिखना भी आसान है, है ना, और आपका वाक्य भी पूर्ण हो जाता है। तो हम लिखे हैं दरवाजे के पीछे। चलो प्रश्न चार क्या है? अगर आप रोज रीडिंग करते हैं, पठन अभ्यास करते हैं, तो आप अपने प्रश्नों का उत्तर जल्दी लिख पाएंगे और एग्जाम में क्या होगा, आपका टाइम सेव होगा और आपके मार्क्स आएंगे पूरे। इसीलिए मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि आपको रोज रीडिंग प्रैक्टिस करनी है। हिंदी रीडिंग प्रैक्टिस रेगुलरली करना बहुत ज़रूरी है।
क्योंकि नहीं तो क्या होता है, अक्सर फिर आप लोगों को कंप्लेन रहती है कि हमारा पेपर छूट गया या हमें रीडिंग ही नहीं आती, हम मात्राएं भूल जाते हैं। तो हम क्यों भूलते हैं? क्योंकि हिंदी एक अकेला सब्जेक्ट होता है पढ़ने के लिए, बाकी आपके सारे सब्जेक्ट्स इंग्लिश में होते हैं। तो बच्चों रोज़ आपको कम से कम आधा से एक घंटा रीडिंग ज़रूर करनी है, जिससे आप अपने प्रश्न उत्तर, अपना एक्सरसाइज वर्क ख़त्म कर सको टाइम से। तो एक दो तीन चार चाचा जी हमको करते प्यार, ये वाक्य कहाँ पर था? ये वाक्य था कहानी में दिया हुआ कि एक दो तीन चार चाचा जी करते हमको प्यार। तो इसने बोला है यहाँ पर कि चाचा जी की जगह पे आपको क्या लगाना है? दादा, नाना, नानी और अपने परिवार के अन्य लोगों के लिए इन पंक्तियों को गाइए। जैसे एक दो तीन चार नाना जी करते हमको प्यार, या कैसे एक दो तीन चार नानी करती हमको प्यार, एक दो तीन चार मौसी करती हमको प्यार। तो ये आपका क्या है, गृह कार्य, ये आपको स्वयं करना है, स्वयं करें, ठीक है। ये आपका होमवर्क होता है, ये आपको सिर्फ क्या करना है, रीड करना है, लिखना नहीं है। ओके, देखिए फिर बच्चों आगे हमारे पास क्या है, आगे हम जाने वाले हैं बुक की तरफ। हम्म जी हाँ, अगला एक्सरसाइज कार्य हम देखते हैं। फाइन, इस कहानी में दिवाकर, दादाजी और दादी जी हैं, ये कैरेक्टर्स हैं बच्चों कहानी में। आंखें बंद करके इन शब्दों को बोलिए, इनकी पहली ध्वनि बताइए। जैसे हमने कहा दादाजी, तो दादाजी शब्द की पहली ध्वनि क्या है? द। ठीक है, ऐसे ही और कौन है इसमें दिया है? दिवाकर की भी पहली ध्वनि है द, और दादी जी की भी पहली ध्वनि है द। इन तीनों शब्दों की पहली ध्वनि क्या है बच्चा? पहली ध्वनि है, देखो इसकी भी पहली ध्वनि दा है, इसकी भी पहली ध्वनि दा है और इसकी भी पहली ध्वनि दा है। अब नंबर दो पे देखते हैं क्या पूछा गया है। दा से शुरू होने वाले कुछ और शब्द बताइए। अब ये भी आपको खुद करना है, आपको खुद बताना है कि और कौन कौन से शब्द दा से शुरू होते हैं। बताइए। दीवार, दरवाजा, ऐसे बहुत सारे शब्द हो सकते हैं ना, तो आपको सोचना है और बताना है कि द ध्वनि से और कौन कौन से शब्द शुरू होते हैं। अब आ जाइए प्रश्न संख्या तीन पर। नीचे दिए गए शब्दों को लिखिए। तो ये आपका ट्रेसिंग प्रैक्टिस है, इन बिंदुओं को जोड़कर आपने लिखना है और लिखने का अभ्यास करना है। तो बेटा जब हम कोई वर्ण लिखते हैं या कोई भी अक्षर शब्द लिखते हैं तो हमें ये ध्यान देना चाहिए कि वो कहाँ से शुरू हो रहा है, हमारी पेंसिल कहाँ होनी चाहिए और किस तरह घूम रहा है। उससे क्या होगा, आपका अक्षर जो है सही लिखा जाएगा और आप कभी आपकी हैंडराइटिंग खराब नहीं होगी। ठीक है, देखिए इस तरह से लिखा गया है, आपको ये क्या करना है, अभ्यास करना है। दादा, दादी, तो ये तो आप सब कर सकते हैं बहुत मज़े लेके, बहुत आराम से, बड़ी आसानी से, आप लोगों को बहुत मज़ा आता है, मुझे पता है। चलिए अब हम जाते हैं अगले काम की तरफ। ठीक है, इस कहानी में दादा और दादी शब्दों को पहचान कर उन पर घेरा बनाइए। तो हमें दोबारा पाठ की तरफ जाना पड़ेगा। जितने शब्द दादी और दादाजी लिखे हैं उन पर आपको क्या करना है, पेंसिल से घेरा बनाना है। कैसे बनाना है चलिए देखते हैं। ये रही कहानी का पेज। ठीक है, चलिए आ गया। देखो बच्चों, अब कहाँ कहाँ पर लिखा है दादाजी दादी जी। मीना उसे गिनती सिखाती है, नहीं इससे भी ऊपर है दादाजी दादी जी, कई जगह लिखा हुआ है। ठीक है, आपको पहले उसे ढूंढना है और फिर आपको उसे लिखना है। यहाँ पर कहीं है बच्चों, देखो दादाजी दादी जी, यहाँ पर भी नहीं है। अगले उसमें चलते हैं। देखो दादी जी, ठीक है, दादाजी, ये हमने इस तरह से इस पाठ में जितनी जगह दादाजी दादी जी लिखा है आपको उसे सर्कल करना है। फाइन, जल्दी से चलते हैं अगली एक्सरसाइज की तरफ।
हो गया बच्चों ये वाला काम हमारा, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ओके, ट्रेसिंग भी हो गया। देखो कोई चीज़ रही तो नहीं। हाँ, यहाँ पर इस कहानी, यह कहानी मीना के परिवार के बारे में है। नीचे मीना शब्द लिखने का अभ्यास करें, तो ये भी आप खुद कर सकते हैं, यह आपका स्वयं करने वाला कार्य है। नीचे दिए गए शब्दों को पढ़ने और लिखने का अभ्यास कीजिए। तो बच्चों ये भी आपका होमवर्क है, ये भी आपका क्या है, गृह कार्य है, होमवर्क है। ठीक है, चलो और देखते हैं और क्या क्या है। ट्रेसिंग में तो आपको बहुत आनंद आता है, बहुत मज़ा आता है, मुझे मालूम है, ये आप खुद करेंगे। ठीक है, आगे देखें, ये आ गई एक बहुत सुंदर सी सीनरी। नीचे दिए गए चित्र के नाम बताइए और पढ़िए। तो ये क्या है? ये है नीम, नदी, दाने। दाने कौन खाता है? चिड़िया खाती है ना दाने। देखो इसमें बड़ी की मात्रा है, इसमें भी बड़ी की मात्रा है, और ये मात्रा कौन सी है बच्चों? ए की मात्रा, दाने। आगे देखें, यहाँ पर हो गया हमारा ये पाठ पूरा। तो बच्चों हमने पाठ भी पढ़ा और पाठ का अभ्यास कार्य भी किया। तो आपका क्या काम है? आपका काम है कि आप इसको दोहराएं, प्रैक्टिस करें, और जो क्वेश्चन आंसर हमने आपको दिए हैं, जो हमने पेज पे किए हैं, वो सारे आपको रिवाइज करने हैं, लिखने हैं। ठीक है, फिर से मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और लर्न कीजिए with ZENITH GURU learning channel. Thank you so much everyone.